नमस्कार, NAGPUR_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो अब नजरें डालते हैं NAGPUR के विविध हलचल पर।
विदर्भ के 13 लाख व्यापारियों में अग्रणी व शीर्ष संस्था नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष अश्विन प्रकाश मेहाड़िया ने चेंबर के उपाध्यक्ष स्वप्निल अहिरकर, सह सचिव राजवंत पाल सिंह तुली एवं अप्रत्यक्ष कर समिति के संयोजक व कार्यकारिणी सदस्य रितेश मेहता के साथ जीएसटी विभाग द्वारा कपड़ा व फुटवेयर की वस्तुओं में जीएसटी दर में 5% से 12% की गई वृद्धि का विरोध दर्शाते हुए NAGPUR के जीएसटी के संयुक्त आयुक्त वी एम कामथेवाड़ को प्रतिवेदन दिया। अध्यक्ष अश्विन मेहड़िया ने कामथेवाड़ को प्रतिवेदन देते हुए कहा कि जीएसटी विभाग ने कपड़ा व फुटवेयर संबंधी वस्तुओं में 18 नवंबर को नोटिफिकेशन जारी कर जीएसटी दर में 5 से 12% की गई वृद्धि अहितकारी है। रोटी, कपड़ा और मकान मानव की मूलभूत आवश्यकताएं हैं। जीएसटी दर में वृद्धि के कारण इन वस्तुओं में कीमतों में बहुत अधिक वृद्धि होकर आम जनता, जो कि अंतिम उपभोक्ता है, उस पर आर्थिक बोझ बढ़ेगा और यह वस्तुएं उनकी ही पहुंच से दूर होती जाएगी। कृषि क्षेत्र के बाद कपड़ा उद्योग देश में रोजगार देने वाला दूसरा सबसे बड़ा उद्योग है। अतः सरकार ने कपड़ा व फुटवेयर उद्योग में 1 जनवरी 2022 से लागू होने वाली जीएसटी वृद्धि दरों को वापस लेना चाहिए।
जैन तपस्वी रत्ना तप चकेश्वरी परम पूज्य श्री चंदन बालाजी जिन शासन प्रभाविका मधुर व्याख्यानी परम पूज्य श्री पद्मावती जी, परम पूज्य चारु प्रज्ञा जी, परम पूज्य श्री सूर्य वंदना जी, परम पूज्य श्री शासन वंदना जी, परम पूज्य श्री वितरांग वंदना जी, मसा आदि ठाणा छह चतुर्मास समाप्ति के बाद NAGPUR महानगर के प्रमुख क्षेत्रों में भगवान महावीर स्वामी के अहिंसा परमो धर्म के संदेशों को जबरदस्त तरीके से प्रचार करते हुए प्रधानमंत्री मुद्रा लोन योजना NAGPUR के अध्यक्ष राकेश गांधी के वाठोड़ा स्थित निवास स्थान पर आगमन हुआ। वाठोड़ा से विहार करने के बाद सभी महासतियाजी नंदनवन इतवारी सदर होते हुए लगभग इसी महीने के अंत तक कांग्रेस नगर स्थित स्थानक में पधारेंगे। विहार सेवा में वरिष्ठ श्रावक प्रकाश चंद दुगड़, नरेंद्र चौरडिया, प्रधानमंत्री मुद्रा लोन योजना NAGPUR के अध्यक्ष राकेश गांधी, दिलीप भंडारी, महावीर कोटेचा, सुरेश ओस्तवाल, कमलेश गांधी, श्वेता गांधी, पारख, पूजा गांधी, दिलीप वोरा, धर्मचंद मेहता, संजय अग्रवाल, दिनेश बदानी, सुपार्श्व गांधी, मौलिक पारख, विनोद चौरडिया, मंगल कोटेचा, विनय कोटेचा, सचिन चावरे आदि ने लाभ लिया। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय ने भगवान बिरसा मुंडा की जयंती को राष्ट्रीय जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाया और जनजातीय गौरव सप्ताह के अंतर्गत विभिन्न कार्यक्रम एवं गतिविधियां संचालित किए। इस उपलक्ष्य में महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल की पहल और मार्गदर्शन पर सोमवार 22 नवंबर को वर्धा शहर की पांच सेवा बस्तियों जिनमें जनजातीय समाज बंधु निवास करते हैं, जैसे गिरीपेठ, शांतिनगर, नालवाड़ी, मसाड़ा और पवनार। यहाँ लगभग 500 परिवार में मिठाई और बच्चों के लिए शिक्षण सामग्री और भेंट वस्तुओं का वितरण किया गया। कुलपति प्रोफेसर शुक्ल ने अपने संदेश के माध्यम से आह्वान किया कि आदिवासी स्वतंत्रता सेनानियों की याद में विश्वविद्यालय की ओर से जनजातीय गौरव दिवस प्रत्येक वर्ष बड़ी धूमधाम से मनाया जाएगा। आने वाली पीढ़ियों को भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान बिरसा मुंडा और अन्य आदिवासी स्वतंत्रता सेनानियों द्वारा किए गए बलिदानों से अवगत कराएगा। उन्होंने कहा कि सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित करने और राष्ट्रीय गौरव और आतिथ्य के भारतीय मूल्यों को बढ़ावा देने के लिए आदिवासियों द्वारा किए गए प्रयासों को सम्मान देने के लिए ये अत्यंत आवश्यक एवं महत्वपूर्ण पहल है। राष्ट्रीय संत आचार्य 108 पुलक सागर जी महाराज के आशीर्वाद से रसिकलाल मानिक चंद धारीवाल के फाउंडेशन की वाइस प्रेसिडेंट शोभा धारीवाल के सहयोग से संपूर्ण भारत में 40 पुलक प्याऊ का अनुदान परिवार के द्वारा किया गया, जिसमें Nagpur में इंदिरा गांधी सरकारी मेडिकल कॉलेज एवं हॉस्पिटल में एक वाटर कूलर पुलक प्याऊ का उद्घाटन प्रमुख अतिथि doctor Sudhir Gupta, dean medical hospital, विशेष अतिथि सुभाष कोटेचा, संस्थापक अध्यक्ष सर्व मानव सेवा संघ डॉक्टर अविनाश गावंडे, पुलक मंच परिवार के राष्ट्रीय कार्याध्यक्ष डॉक्टर ऋचा राजकुमार जैन, जिनके प्रयासों से ये मशीन स्थापित हुई। राष्ट्रीय कार्याध्यक्ष मनोज बंड, सर्व मानव सेवा के कार्याध्यक्ष केतन सेठिया, महामंत्री गणेश रेड्डी, सेवा फाउंडेशन उपाध्यक्ष पुरुषोत्तम भोसले, महावीर वार्ड के अध्यक्ष शरद मचाले, महामंत्री प्रकाश उदापुरकर, चंद्रनाथ भागवतकर, आशीष विंदाने, जनजाति महिला मंच गांधीबाग शाखा के अध्यक्ष चंद्रकांता कासलीवाल, उपाध्यक्ष छाया जैन, महामंत्री नीलम जैन, सदस्य ऐशु जैन, दीपा जैन एवं रेशमा जैन, इन सभी की उपस्थिति में इस मशीन की स्थापना मेडिकल कॉलेज के डॉक्टर सुधीर गुप्ता के सहयोग से यहां पर स्थापित की गई। डॉक्टर ऋचा जैन ने भावना व्यक्त की, इस मशीन द्वारा पीने वाले पानी में आचार्य पुलक सागर महाराज जी का आशीर्वाद सभी मरीजों पर रहेगा। महाराष्ट्र की अग्रणी प्रतिष्ठित संस्था ने संस्था की अध्यक्षता रति चौबे की अध्यक्षता में तुलसी विवाह खूब धूमधाम से मनाया। जयप्रकाश नगर में पूनम मिश्रा के निवास स्थान पर पंडित हरिओम तिवारी के हाथों विवाह तुलसी के रूप में, हंसाबेन शालिग्राम के रूप में, भावना ठुमरी एवं राधा के रूप में मीना तिवारी एवं कृष्णा के रूप में ममता शर्मा का बहुत ही विधि विधान के साथ करवाया गया। जब मंगलाचरण के संस्कृत में श्लोक उच्च स्वरों के साथ पंडित ने माइक पर गाकर उच्चारित किए तो वातावरण गुंजायमान हो गया। ऐसा लग रहा था कि मानो साक्षात देवता ही पृथ्वी पर अवतरित हो गए हैं। पवित्रता से परिपूर्ण माहौल में गठबंधन कर वर पक्ष व कन्या पक्ष की उपस्थिति में वचनों, मंत्रों व पुष्प वर्षा से विवाह को संपन्न करवाया गया। जब शंख ध्वनि हुई तो वातावरण में देवताओं की उपस्थिति का बोध हुआ। आयोजक रति चौबे, पूनम मिश्रा, नीलम शुक्ला, ममता विश्वकर्मा रहे। संयोजिका रति चौबे रही। आरंभ मैं तुलसी हूँ मैं विष्णु प्रिया, जन्म जन्म तक साथ रहेगा गीत के साथ रति चौबे ने किया। प्रस्तावना नीलम शुक्ला ने दी। मधुराष्टक रश्मि मिश्रा ने गाया। तुलसी के वैज्ञानिक, सामाजिक, आध्यात्मिक रूप हेमलता मिश्रा मानवी ने विचार दिए।
बेजनबाग सुदर्शन कॉलोनी में भारतीय युवा महासंघ अध्यक्ष प्रशांत तोमसकर व Nagpur मेहतर विविध उद्देशीय सहकारी संस्था के पूर्व उपाध्यक्ष व वर्तमान संचालक अनूप बक्सरे ने सुदर्शन महाराज के तैल चित्र पर माल्यार्पण कर कार्यक्रम की शुरुआत की तथा महाप्रसाद वितरण किया। इस कार्यक्रम में उपस्थित नितिन वामन, चेतन सातपुते, शैलेंद्र गुनेरिया, राजाजी तांबे, अमित चिमोटे, मोती ब्राह्मणे, टोनी बक्सरे, प्रकाश शुक्रवार, बबलू कोंढावे, सावन नरपांडे, विक्की बामनेट, निखिल महातो, राजा कोढ़ावे, सन्नी उसरे, शुभम मस्ते, दुर्गेश गौरे, मिथुन करिहार अन्य कार्यकर्ता उपस्थित थे। Association of mutual fund in India एवं दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय के संयुक्त तत्वावधान में कोरोना काल में व्यक्तिगत वित्त प्रबंधन पर एक राष्ट्रीय वेबिनार का आयोजन किया गया। कार्यक्रम का प्रारंभ प्राचार्य डॉक्टर श्रद्धा अनिल कुमार का स्वागत उद्बोधन द्वारा किया गया। भारत में Securities and Exchange Board of India वित्तीय क्षेत्र का सर्वोच्च नियंत्रक है। इसके संस्था के तत्वाधान में वित्तीय सेवा प्रदाताओं के साथ मिलकर निवेशकों को उनके सुरक्षित निवेश के साथ आर्थिक सुरक्षा प्राप्ति के साधन भी बताए जा रहे हैं। राष्ट्रीय वेबिनार का वर्ल्ड इन्वेस्टर वीक के प्रथम दिवस पर आयोजित किया गया, जिसमें International Organisation of Security Commission के सचिव तेजिंदर सिंह के उद्बोधन द्वारा किया गया। अपने उद्बोधन में उन्होंने कहा कि वित्तीय साक्षरता आज के समय में एक समीचीन विषय है। वर्तमान समय में हमारे सामने कोरोना कई प्रश्न लेकर आया है। इस काल में अपने अस्तित्व को बचाने के साथ वित्तीय सशक्तिकरण भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। आज के शिक्षण एवं प्रशिक्षण कार्यक्रम के लिए वित्तीय नियोजन सीखना एक महत्वपूर्ण विषय है। Association of mutual fund in India साधुवाद के पात्र है, जिन्होंने अपनी जिम्मेदारियों के तहत इस विषय पर वेबिनार का आयोजन किया है। विदर्भ के तेली समाज बांधवों का सम्मेलन श्री क्षेत्र रामटेक तेली समाज धर्मशाला की ओर से धर्मशाला के रामटेक अंबाला स्थित पांडुरंग वंजारी स्मृति हॉल में हाल ही में संपन्न हुआ। सम्मेलन में वक्ताओं ने समाज के सामाजिक, शैक्षणिक तथा राजकीय विषयों पर विस्तृत मार्गदर्शन किया। कार्यक्रम के आरंभ में झंडा वंदन युवा उद्योजक समाज सेवी राकेश भावलकर के हाथों हुआ। तत्पश्चात सम्मेलन का उद्घाटन उपाध्यक्ष the Bhandara urban cooperative bank limited के जयवंत राव वैरागड़े के हाथों किया गया। साथ ही कार्यक्रम की अध्यक्षता वुमेन्स महाविद्यालय नंदनवन के प्राचार्य डॉक्टर सुरेंद्र कुमार गुल्हाने ने की तथा महिला सम्मेलन के अध्यक्ष के तौर पर कोषाध्यक्ष अमर सेवा मंडल की स्मिता अभिजीत वंजारी ने समाज के विभिन्न विषयों पर तथा कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि स्टार पॉइंट कॉन्वेंट के अध्यक्ष विजय लेंडे ने भी मार्गदर्शन किया। सम्मेलन पश्चात आम सभा संपन्न हुई। अतिथियों का स्वागत कोषाध्यक्ष विनोदराव टिकले, उपाध्यक्ष खुशालराव पाहुने, सह सचिव ज्ञानेश्वर वंजारी, रामटेक पोर्ट कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर कमलाकर लेंडे, कोषाध्यक्ष नानाभाऊ उराडे, सचिव रंगराव पाटिल, डॉक्टर स्मिता ढोबले ने किया। सम्मेलन का प्रास्ताविक श्री क्षेत्र रामटेक तेली समाज धर्मशाला के अध्यक्ष प्रोफेसर हीरामन राव बावनकुले ने किया तथा संचालन सचिव किशोर वरंभे एवं सह सचिव रवि उराडे ने तथा आभार प्रदर्शन डॉक्टर ओम प्रकाश आशनकर ने किया।
महाराष्ट्र विधान परिषद के आगामी चुनावों के लिए Nagpur में पाँच उम्मीदवारों ने नामांकन पत्र भरा है। मंगलवार को नामांकन दाखिल करने का आखिरी दिन था। हालाँकि कांग्रेस पार्टी ने डॉक्टर रविंद्र भोयर को अपना आधिकारिक उम्मीदवार घोषित किया है। उसी पार्टी के प्रफुल्ल गुड़धे पाटिल ने भी नामांकन पत्र दाखिल किया है। इस बार के विधान परिषद चुनाव में मुख्य रूप से मुकाबला कांग्रेस उम्मीदवार भोयर और भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार चंद्रशेखर बावनकुले के बीच है। बावनकुले जिले के पूर्व पालक मंत्री हैं और उन्हें चुनाव के लिए एक मजबूत उम्मीदवार माना जा रहा है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के पूर्व कार्यकर्ता तथा पूर्व भाजपा नेता डॉक्टर भोयर सोमवार को कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गए। मंगलवार को उन्होंने अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। दो निर्दलीय उम्मीदवार मंगेश देशमुख और सुरेश दौलतराव रेवतकर ने भी नामांकन पत्र दाखिल किया है। आज इन नामांकन पत्रों की जाँच की जाएगी। नामांकन वापस लेने की अंतिम तारीख 26 नवंबर है। मतदान 10 दिसंबर को सुबह 8 बजे से शाम 4 बजे के बीच होगा तथा 14 दिसंबर को मतगणना होगी। चुनाव आयोग के निर्देश पर महाराष्ट्र विधान परिषद चुनाव के लिए जिलाधिकारी विमला आर की अध्यक्षता में एक जिला स्तरीय मीडिया प्रमाणन एवं निगरानी समिति एमसीएमसी का गठन किया गया है। मंगलवार को Nagpur के जिलाधिकारी कार्यालय में हुई समिति की पहली बैठक के दौरान जिलाधिकारी विमला आर ने बताया कि समिति राजनीतिक विज्ञापनों को प्रमाणन देगी और पेड न्यूज पर कड़ी नजर रखेगी। उन्होंने कहा कि समिति पुलिस विभाग के साइबर सेल के माध्यम से आकाशवाणी, दूरदर्शन, विभिन्न चैनलों और स्थानीय चैनलों पर जारी होने वाले विज्ञापनों पर भी नजर रखेगी। कलेक्टर ने मतदाताओं की संख्या सीमित होने के बावजूद पारदर्शिता के साथ सावधानी से काम करने को कहा है। जिला सूचना अधिकारी प्रवीण टाके समिति के सचिव नियुक्त किए गए हैं। आकाशवाणी के कार्यक्रम अधिकारी प्रदीप जारोंदे, वरिष्ठ पत्रकार अतुल पांडे, प्रेस सूचना ब्यूरो के सहायक निदेशक शशिन राय और साइबर सेल के निरीक्षक नितिन फतंगारे समिति के सदस्य हैं। उप जिला चुनाव अधिकारी मिनल कलास्कर, तहसीलदार राहुल सारंग तथा अन्य अधिकारीगण इस बैठक में उपस्थित थे। सभी राजनीतिक दलों और उनके उम्मीदवारों को टीवी, समाचार पत्र और अन्य सामाजिक माध्यमों के जरिए विज्ञापन देने से पहले मीडिया प्रमाणन एवं निगरानी समिति एमसीएमसी के सदस्यों से अनुमति लेनी होगी। महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी का तीन दिवसीय विदर्भ दौरे के चलते मंगलवार को Nagpur हवाई अड्डे पर आगमन हुआ। इस दौरान कोश्यारी Nagpur, अमरावती व यवतमाल जिलों के विविध कार्यक्रमों में शिरकत करेंगे। हवाई अड्डे पर राज्यपाल कोश्यारी का आगमन होने पर जिलाधिकारी विमला आर ने पुष्प देकर उनका स्वागत किया। इस अवसर पर विशेष पुलिस महानिरीक्षक डॉक्टर शेरिंग दोरजे, सह पुलिस आयुक्त अस्वती दोरजे, पुलिस अधीक्षक विजय कुमार मगर व अन्य वरिष्ठ अधिकारी उपस्थित थे। कल दोपहर तीन बजे राज्यपाल मुंबई रवाना होंगे। Nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने मंगलवार को 31 मंगल कार्यालय, 20 मंदिर, 11 मस्जिद, 33 स्कूल कॉलेज और 14 धार्मिक स्थलों समेत कुल मिलाकर 109 स्थानों का निरीक्षण किया। उन्होंने मनपा के टीकाकरण अभियान के संबंध में नियमों की जानकारी देते हुए नागरिकों से कहा कि टीकाकरण कराने वालों को ही प्रवेश दिया जाएगा, अन्यथा वे कार्रवाई के भागी होंगे। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देश के अनुसार तथा उपद्रव खोजी दल के प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में जोन सर्च टीमों द्वारा ये अभियान चलाया गया।
NAGPUR महानगर पालिका के अंतर्गत अब तक 28 लाख इक्यासी हजार से अधिक नागरिकों का टीकाकरण हुआ है। सूत्रों के अनुसार कुल मिलाकर 18 लाख पाँच हजार नागरिकों ने टीके का पहला डोज ले लिया है। इनमें लगभग पचास हजार स्वास्थ्य सेवक, पाँच लाख सत्तावन हजार फ्रंटलाइन वर्कर, 45 वर्ष से अधिक आयु के तीन लाख चौंतीस हजार नागरिक, 45 वर्ष से अधिक आयु के ग्यारह लाख चार हजार कोमार्बिड नागरिक, 18 वर्ष से अधिक आयु के दस लाख दो हजार नागरिक और 60 वर्ष से अधिक आयु के दो लाख अट्ठावन हजार वरिष्ठ नागरिकों का समावेश है। वहीं कुल मिलाकर दस लाख छिहत्तर हजार नागरिकों ने टीके का दूसरा डोज ले लिया है। इनमें तीस हजार स्वास्थ्य सेवक, तीन लाख चालीस हजार फ्रंटलाइन वर्कर, 45 वर्ष से अधिक आयु के दो लाख तिरासी हजार नागरिक, 45 प्लस आयु वर्ग के तिरालीस हजार कोमार्बिड नागरिक, 18 प्लस आयु वर्ग के चार लाख इक्यानवे हजार नागरिक और 60 वर्ष से अधिक आयु के एक लाख उनासी वरिष्ठ नागरिकों का समावेश है। अब तक कुल मिलाकर अट्ठाईस लाख इक्यासी हजार नागरिकों का टीकाकरण हुआ है। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण NAGPUR महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college, doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल, इमामबाड़ा इंदिरा गांधी अस्पताल, गांधीनगर मनपा स्त्री अस्पताल, पांच पौली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। 23 नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे को अपनी विविध मांगों को लेकर गोवारी समुदाय ने NAGPUR में भव्य मोर्चा निकाला था। उस दिन मची भगदड़ ने 114 आदिवासी गोवारी बंधु शहीद हुए थे। मंगलवार को गोवारी स्मारक पर पहुंचकर महापौर दयाशंकर तिवारी, उप महापौर मनीषा धावड़े, विधायक परिणय फुके, सुनील हिरणवार, परिणीता फुके, धर्मपाल मेश्राम सहित अनेक नागरिकों ने विनम्र अभिवादन कर आदरांजलि अर्पित की। स्वतंत्रता के अमृत महोत्सव के अवसर पर स्थानीय कोंढाली थाना क्षेत्र के तहत दुधला के त्रिमूर्ति विद्यालय में चित्रकला, निबंध लेखन, रंगोली स्पर्धा जैसे प्रतियोगिता के साथ साथ मैराथन एवं मैदानी खेल जैसे विभिन्न स्पर्धाओं का आयोजन किया गया। इस अवसर पर कोंढाली के प्रभारी थानेदार अजित कदम द्वारा त्रिमूर्ति हाई स्कूल के प्रधानाचार्य राजेंद्र नागपुर की उपस्थिति में इस प्रतियोगिता का उद्घाटन किया गया। एएसआई सुभाष साल्वे, सिपाही उमेश गुरमुले, रविंद्र वाईकर एवं स्कूल शिक्षक राजेंद्र भोंगले, राजेंद्र खामकर, प्रवीण लंगड़े, प्रशांत ताजने, ज्योति धांडे, पुष्पा पाटिल आदि के निरीक्षण में विद्यार्थियों ने चित्रकला, निबंध लेखन, रंगोली स्पर्धा तथा मैदानी प्रतियोगिता में भाग लिया। इन प्रतियोगिता में मेधावी छात्रों के साथ साथ प्रतियोगिता में हिस्सा लेने वाले विद्यार्थियों को भी पुरस्कार दिए गए।
तालुका के आदिवासी बहुल ग्रामीण अंचल जटामखोरा में आदिवासी समाज द्वारा अपने आराध्य जननायक क्रांति सूर्य बिरसा मुंडा की जयंती हर्षोल्लास से मनाई गई। इस अवसर पर आदिवासी बंधुओं ने अपने पारंपरिक वेशभूषा, संगीत तथा नृत्य प्रस्तुत किए और गाँव को सजाया गया। इस आयोजन में राज्य के पशु संवर्धन, दुग्ध विकास, खेल तथा युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार, क्षेत्र के वरिष्ठ नेता तथा Nagpur जिला परिषद के भूतपूर्व उपाध्यक्ष मनोहर कुंभारे, नवनियुक्त Nagpur जिला परिषद उपाध्यक्ष सुमित्रा कुंभारे, पंचायत समिति सदस्य गोविंद ठाकरे, सरपंच सोनू राव साहेब आदि प्रमुखता से उपस्थित थे। इस अवसर पर जननायक बिरसा मुंडा के त्याग तथा समाज उत्थान हेतु किए गए कार्य तथा प्रयत्न पर मंत्री सुनील केदार ने प्रकाश डालते हुए कहा कि भारत भूमि ये संत महात्मा, हुतात्मा तथा क्रांतिकारियों की भूमि है। इनका त्याग और बलिदान ही हमारी धरोहर है, जिसे संभाल कर रखना हमारी ज़िम्मेदारी भी है। आज भी ग्रामीण अंचलों तथा दुर्गम क्षेत्रों में बिरसा मुंडा जैसे महान जननायकों की आत्माएँ वास कर हमें प्रेरित करती है। उन्हीं के दिखाए गए मार्ग से लोक कल्याण कार्यों की प्रेरणा मिलती है। साथ ही हमें हमारी प्राचीन सांस्कृतिक धरोहर के दर्शन भी होते हैं। ड्रैगन पैलेस टेंपल प्रमुख व पूर्व राज्य मंत्री एडवोकेट सुलेखा कुंभारे ने ड्रैगन पैलेस टेंपल के 22वें वर्धापन दिन पर आयोजित तीन दिवसीय महोत्सव का आज मंगलवार को समापन की घोषणा की। महोत्सव के दौरान अनेक कलाकारों ने सांस्कृतिक मंच पर उपलब्ध होने तथा प्रदर्शनी के माध्यम में लघु व सूक्ष्म उद्योजक, स्वयंसेवी संस्था, महिला बचत गटों को अपनी कलाकृति प्रदर्शित करने की स्वर्ण अवसर प्राप्त हुआ, जिसमें हजारों की संख्या में दर्शक अपनी उपस्थिति दर्शाकर आनंदमय वातावरण लाभ लेकर मंत्रमुग्ध हो गए। इस समापन मौके पर ड्रैगन पैलेस टेंपल की प्रमुख एडवोकेट सुलेखा कुंभारे ने प्रतिवर्ष कार्तिक पूर्णिमा के पावन पर्व पर ड्रैगन पैलेस टेंपल के वर्धापन दिन उपलक्ष्य पर ड्रैगन पैलेस फेस्टिवल का आयोजन किए जाने की घोषणा की। ड्रैगन पैलेस टेंपल के वर्धापन दिन महोत्सव में विविध धार्मिक, सामाजिक व सांस्कृतिक कार्यक्रम हुए। भिक्षु संघ की उपस्थिति में विशेष बुद्ध वंदना, धम्मदेशना, भोजनदान व चीवरदान का आयोजन किया गया। साथ ही मुंबई के समाज भूषण राष्ट्रीय प्रबोधनकार, गीतकार, संगीतकार, गायक प्रभाकर पोखरीकर मुंबई द्वारा भीम शाही बाना सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रस्तुत किया गया तथा रविंद्र वानखेड़े व शीलवंत एवं उनकी टीम द्वारा बुद्ध व भीम गीतों की प्रस्तुति कर सभी को मंत्रमुग्ध कर दिया। महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी ओबीसी विभाग का उद्घाटन समारोह सोमवार को आयोजित किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस महाराष्ट्र प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले ने महाराष्ट्र प्रदेश कार्याध्यक्ष चंद्रकांत हंडोरे, महाराष्ट्र प्रदेश उपाध्यक्ष व पूर्व मंत्री सुनील देशमुख, ओबीसी विभाग के महाराष्ट्र प्रदेश अध्यक्ष भानुदास माली, पुणे की पूर्व महापौर पुणे डीपी चौधरी तथा कोर कमेटी के पदाधिकारी समेत महाराष्ट्र के सभी जिलों के पदाधिकारी की प्रमुख उपस्थिति में किया गया। इस अवसर पर ओबीसी Nagpur विभाग के अध्यक्ष व जिला परिषद सदस्य प्रोफेसर अवंतिका रमेश लेकुरवाले समेत अन्य पदाधिकारियों में संजय भिलकर, विजय जीवन धोटे, बावनकर जी, जायसवाल जी आदि 300 के लगभग पदाधिकारी व कार्यकर्ता उपस्थित थे। कार्यक्रम का संचालन प्रोफेसर अवंतिका रमेश लेकुरवाले और एडवोकेट शेरेकर ने किया। नियुक्ति पत्र वितरण समारोह का संचालन कार्यालय सचिव संतोष रसेलकर द्वारा किया गया।
सांसद व राकांपा की वरिष्ठ नेता सुप्रिया सुले ने कामठी तालुका अध्यक्ष शोएब असद शकील अहमद को आश्वासन दिया कि आने वाले नूतन वर्ष में राकांपा कामठी शहर द्वारा आयोजित कार्यक्रम में पधारकर कार्यकर्ताओं का हौसला बढ़ाएगी। ज्ञात हो कि मुंबई स्थित राकांपा कार्यालय में मंगलवार को सांसद सुप्रिया सुले को स्मृति चिन्ह प्रदान करते हुए मुलाकात कर पिछले दिनों हुए राकांपा द्वारा जरूरतमंद महिलाओं को साड़ी वितरण कार्यक्रम के बारे में बताकर कामठी में अतिथि स्वरूप आने का आमंत्रण दिया।
तो NAGPUR_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।